पूरे साल भर हम कितना ही halwa chana पूड़ी खा ले, लेकिन जो मज़ा navratri के टाइम पर आता है ना, आह, वो कभी नहीं आता। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है पायल और मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं kale chane aur sooji ka halwa। तो चलिए फिर सबसे पहले चने उबाल लेते हैं। चने उबालने के लिए यहाँ पर एक कप kala chana लिया है, जिसे हमने रात भर भिगो दिया था। आप चाहें तो छः से आठ घंटे के लिए भी इन्हें भिगो सकते हैं। इन्हें कुकर में डाल देंगे। एक कप चना लिया है तो उसमें हम दो कप पानी डाल देंगे। इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक। इस दिन आप रेगुलर सॉल्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, चाहे तो सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। कुकर का ढक्कन लगा देंगे। हाई फ्लेम पर एक सीटी आने तक इसे सबसे पहले हम उबालेंगे। जैसे ही इसमें एक सीटी आ जाएगी हाई फ्लेम पर, हम फ्लेम को कर देंगे लो पर और लो फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट तक हम इसे अच्छे से पकने देंगे। पंद्रह से बीस मिनट के बाद गैस को बंद कर देंगे, प्रेशर अपने आप खुलने देंगे और उसके बाद कुकर का ढक्कन भी हम खोल देंगे। तो ये आप देख सकते हैं जो हमारे चने हैं वो बढ़िया से उबलकर तैयार हो गए हैं। एक मैं आपको जो चना है वो एक बार दिखा भी देती हूँ। ये इस तरीके से अगर हम उबालते हैं तो चने अच्छे सॉफ्ट बनते हैं। चलिए अब हम इसका मसाला तैयार करते हैं। एक बोल में डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक डालकर हम इन्हें मिक्स कर देंगे। काले जो चने हमने उबाले थे उसमें भी हमने नमक डाला था, इसलिए आप थोड़ा सा संभाल कर डालिएगा नमक को। जैसे ही ये सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे पानी और दोबारा अच्छे से मिक्स करके हम इसका एक गाढ़ा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए मसालों का जो पेस्ट है वो बनकर तैयार हो गया है। इससे क्या होगा, मसाले जब हम तेल में डालेंगे तब वो जलेंगे नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। पैन में हम तेल डाल देंगे। पाँच से छः चम्मच मैंने तेल लिया है, इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लगेगा। इसमें डाल देंगे हम ज़ीरा। फ्लेम रहेगा एकदम लो पर और लो फ्लेम पर ही हम वो जो मसाले का पेस्ट हमने तैयार किया था वो डालकर कुछ सेकंड्स के लिए हम इन मसालों को अच्छे से पका लेंगे, अच्छे से भून लेंगे। कुछ सेकंड्स ही भूनिएगा, ज़्यादा भूनेंगे तो मसाले जल जाएंगे। फ्लेम लो पर ही रखिएगा। जैसे ही अच्छे से भुन जाएंगे हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर। दोबारा हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्चें। मिर्चों को मैंने बीच में से चीरा लगा दिया था और सिंपली हम इसे मिक्स करेंगे, ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। और अब इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे हमारे उबले हुए चने और चनों को और जो मसाला हमने तैयार किया है उन्हें हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे, यानी कि मिक्स कर लेंगे।
जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, लो फ्लेम पर इसे ढककर पाँच मिनट हम अच्छे से पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद हम चेक करेंगे हमारे जो चने हैं वो ऑलमोस्ट बनकर तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया टेक्सचर आया है और जो मसाला है वो भी चने के ऊपर अच्छे से कोट हो गया है। अब हम क्या करेंगे, उसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी धनिया की पत्तियां और दोबारा हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो जो ये kala chana हैं वो तो हमारे बनकर एकदम तैयार हो चुके हैं। चलिए तो अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम बनाएंगे गर्मा-गर्म sooji ka halwa परफेक्ट नाप के साथ में। हलवे के लिए पैन में हम डालेंगे आधा कप सूजी। फ्लेम रहेगा लो से मीडियम पर और इसे लगातार चलाते हुए हम अच्छे से भून लेंगे। हमें सूजी को काफ़ी अच्छे से रोस्ट करना है, जलाना नहीं है, पूरी तरीके से भी कलर चेंज नहीं करना है, लेकिन एक बढ़िया सी खुशबू आनी चाहिए और हल्का सा इसका जो कलर है वो चेंज होना चाहिए। तीन से चार मिनट के बाद इसका हल्का सा कलर चेंज होने लग जाएगा। उस टाइम पर हम इसे एक अलग से प्लेट या बोल में निकाल कर बाहर रख देंगे। अब सेम पैन में हम ले लेंगे पानी। आधा कप सूजी लिया है तो उसका तीन गुना हमें पानी लेना है, यानी ढाई कप मैंने सेम कप के नाप के साथ में पानी लिया है। इसमें आधा कप ही हम चीनी भी डालेंगे, यानी जितनी सूजी है उतना ही हमने चीनी भी डाला है। हाई फ्लेम पर चीनी को घुलने देंगे, कोई चाशनी नहीं बनानी है, कुछ नहीं करना है। पानी में उबाल आने देंगे, चीनी को घुलने देंगे। जैसे ही पानी में उबाल आएगा चीनी घुल जाएगी। जो सूजी हमने अलग निकाल कर रखी है वो हम इसमें डालते जाएंगे और दूसरे हाथ से हम इसे चलाते जाएंगे ताकि इसमें लम्प्स ना पड़े और इसमें गुठलियाँ ना आए। फ्लेम जो है वो हाई पर ही रहेगा, ध्यान रखिएगा इसे लगातार हाई फ्लेम पर ही हमें चलाते रहना है, वरना इसमें गुठलियाँ आ सकती हैं। मुश्किल से एक या दो मिनट का टाइम लगेगा, सूजी जो है वो सारा पानी पी जाएगी और एक बढ़िया सा टेक्सचर हमें इस हलवे का मिल जाएगा। तो लगातार इसे चलाते रहिए लगभग एक से दो मिनट के लिए। आप देख सकते हैं ये जो पानी है ऑलमोस्ट सूख चुका है। अभी इसे हम थोड़ी देर और चलाएंगे और ये देखिए पानी जो है वो काफ़ी हद तक सूख चुका है। इससे ज़्यादा हमें पानी नहीं सुखाना है। फ्लेम को एकदम लो पर कर दीजिए और अब हम इसमें डालेंगे घी तीन से चार चम्मच, या अपनी आप श्रद्धा के अनुसार भी डाल सकते हैं। साथ ही हम डाल देंगे इलायची का पाउडर और ड्राई फ्रूट्स को मैंने छोटा-छोटा काट कर डाल दिया है। इससे ज़्यादा मैं इस हलवे को ड्राई नहीं करूंगी, इसीलिए अब हम इसे सिर्फ मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद हमारा गर्मा-गर्म sooji ka halwa है वो भी बनकर तैयार हो गया है। तो ये थी हमारे kale chane aur sooji ke halwe की recipe. अब पूड़ी आप खुद ही बना लीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली recipe के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।